हेलो student, कैसे हैं आप? अगेन आपके साथ एक और वीडियो, और ये वीडियो थोड़ी सी अलग है क्योंकि मैंने देखा कि इस बार बहुत सारे बच्चे जो सेम वन के हैं, जिन्होंने ट्वेल्थ पास किया था बेसिकली, और उनका हुआ ये कि उनका regular कॉलेज में किसी रीज़न से, चाहे सीयूटी में कम परसेंटेज बना हो, चाहे सीयूटी का फॉर्म भरना भूल गए, तो regular कॉलेज में एडमिशन नहीं हो पाया। तो कुछ बच्चे क्या करते हैं यहाँ पे कि यार एडमिशन मेरे को regular ही करना है, मेरे को नहीं करना है sol. तो सबसे पहले तो हम regular sol कितनी तरीके की हमारे du के अंदर डिपार्टमेंट्स बने हुए हैं student के लिए, उसकी बात कर लेते हैं। सिर्फ मैं du, वैसे अदर यूनिवर्सिटी की में भी पॉसिबल होता है, लेकिन अलग प्रोसीजर है। तो एक होता है regular, एक होता है sol, school of open learning, एक होता है नॉन कॉलेज NCWEB, ठीक है। तो regular, sol और NC, इसके अंदर ना एक तो सबसे पहले सिर्फ और सिर्फ bcom होता है इसके अंदर, और बीए वाले बच्चों के लिए सिर्फ बीए प्रोग्राम, ठीक है। इसमें ऑनर्स का प्रोविजन नहीं है। और दूसरी मेन चीज इसकी खास बात है, ये सिर्फ गर्ल्स के लिए है, ठीक है ना। इसमें बॉयज अप्लाई नहीं कर सकते, उनका कॉलेज पर्टिकुलर अलॉट होता है। अब आपने अभी ट्वेल्थ का एग्जाम दिया था और बहुत बच्चों के मान लेते हैं ट्वेल्थ के अंदर परसेंटेज जो थे वो अच्छे परसेंटेज थे, गुड मार्क्स थे। मैं ये नहीं कह रहा कि इतने परसेंट थे, गुड मार्क्स थे, लेकिन आपके अच्छे परसेंट होने की वजह से आपका regular कॉलेज में एडमिशन हो जाए, अब ऐसा नहीं रहा। पहले परसेंटेज के बेसिस पे कट ऑफ निकाला जाता था, अब परसेंटेज के बेसिस पे कट ऑफ नहीं रहा। तो ऐसे सिचुएशन में अब आपको सीयूटी का, सीयूटी का एक एग्जाम देना होगा। इस एग्जाम के बाद आपका regular कॉलेज में एडमिशन होगा, ठीक है। ये सारा ओवरऑल प्रोसीजर है इसका। सर regular और sol में क्या फर्क है? regular कॉलेज के अंदर आपको रोजाना डेली कॉलेज जाना होगा, अटेंडेंस होगा, लाइक आपका स्कूल। बस फर्क इतना होगा वहाँ थोड़ी आपको लिबर्टी दी जाती है कपड़े पहनने की, लाइक ड्रेस कोड नहीं होता कॉलेज का। दूसरा, वहाँ पे आप जब मर्जी कॉलेज से बाहर जा सकते हो। जैसे स्कूल के अंदर होता है ना, पाँच घंटे रहना है भाई आपको, आ, लंच ब्रेक या फिर आधी छुट्टी जिसे बोलते हैं कुछ, तो उसमें हम घर भाग जाते थे। तो वो कहानी नहीं है, आपको अटेंड करना है तो करिए, नहीं करना है तो मत करिए, लेकिन हाँ अटेंडेंस आपकी सेवेंटी फाइव परसेंट होगा तभी कॉलेज में अलाउड करेंगे। तो एक ही है। SOL के अंदर आपका ऐसा रहता है कि कॉलेज ही नहीं जाना, कॉलेज जाना ही नहीं है SOL के अंदर। तो आपका सैटरडे संडे संडे लगता है, कई बार सैटरडे संडे लगता है, तो आप जाना चाहते तो जाइए, नहीं जाना चाहते तो मत जाइए, ठीक है। एनसी वेब में वीक में वन डे कॉलेज लगता है और भी कई टाइम पे regular कॉलेज भी हो जाता है। ये फर्क है बेसिकली। तो यहाँ पे है दोनों, अगर मैं तीनों की बात करूँ ना, ये तीनों यूनिवर्सिटी, तीनों यूनिवर्सिटी हमारा du दिल्ली यूनिवर्सिटी का ही पार्ट है और दिल्ली यूनिवर्सिटी से ही सारी की सारी चीजें प्रोवाइड की जाती है इस तीन ही, तीनों यूनिवर्सिटी की, ठीक है। अब हम बात करें अगर आगे कि सर अगर कोई बच्चा चाहता है, देखो कुछ बच्चों का एडमिशन नहीं हुआ और फिर मान लेते हैं उसने एनसी वेब में एडमिशन ले लिया, गर्ल्स है या फिर बॉयज गर्ल्स कोई भी SOL में, तो वो चाहता है कि यार काश मैं इसके अंदर आ जाता, काश मैं इसके अंदर शिफ्ट हो जाता। उनकी ये इच्छा रहती है कि मैं इस कॉलेज के अंदर क्या करता, शिफ्ट कर लेता। अब कॉलेज में शिफ्ट करने के लिए कई बच्चों का जब regular कॉलेज में नहीं आता तो बहुत बच्चों के माइंड में एक ना लास्ट वीडियो भी बनाए कि जो पुरानी चीजें चली आ रही है कि SOL कॉलेज यार बेकार है, SOL करके कोई फायदा नहीं है, एनसी वेब बेकार है, regular होता तो बढ़िया होता। इवन दो कई पेरेंट्स का भी यही मानना है, कई लोगों का भी यही मानना है, regular नहीं करा तो क्या करा है, SOL में कोई पढ़ाई थोड़ी होती है, ये मानना है। लेकिन ऐसा नहीं है मेरे भाई, इसके अंदर आपका regular हो चाहे SOL हो, du से ही डिग्री मिलती है। ग्रेजुएट मतलब ग्रेजुएट, चाहे कहीं से भी करे, चाहे किसी भी यूनिवर्सिटी से, ठीक है ना। अगर मैं वैल्यू की बात करूँ, अब देखते हैं सर अगर कोई बच्चा एनसी वेब से regular में या SOL से, दूसरा ये ऑप्शन होता है कि कई बच्चे ना regular में परेशान हो जाते हैं, यार हमने ले तो लिया लेकिन अब मेरा पॉकेट अलाउड नहीं कर रहा आने जाने में और मुझे जॉब करनी पड़ेगी, कॉलेज छोड़ नहीं सकते, तो उनके पास भी ऑप्शन होता है कि वो यहाँ से यहाँ फर्दर मूव कर सकते हैं, यानी कहीं भी आप जा सकते हो, यानी एक कॉलेज से दूसरे कॉलेज में, इसको बोला जाता है इंटर माइग्रेशन।
इसको बोला जाता है इंटर माइग्रेशन, ठीक है। जब कभी भी आपका इंटर माइग्रेशन होगा तो ऐसे सिचुएशन में सपोज करो sol में बच्चा है, मेनली तो बच्चे वो देख रहे हैं वीडियो, ये जो बच्चा sol का है और वो बच्चा कहता है कि सर हम regular में जाना चाहते हैं, regular में एडमिशन नहीं हुआ। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जिनका एडमिशन नहीं हो पाया है regular में, प्लीज ले लें, अभी भी मेरे ख्याल डेट पेंडिंग है, आप एडमिशन ले लें sol के अंदर और बड़े आसानी से आप regular कॉलेज में जा सकते हैं। अपना साल बर्बाद ना करें, बिल्कुल भी ना करें। मेरी यही आपको बोलना, मेरा यही आपको एडवाइस रहेगा कि आपका डोंट वेस्ट योर ईयर, आप चले जाइए regular में, sol में। अब जब sol के अंदर जाएंगे तो याद रखिएगा यहाँ पे आपका पेपर होगा सेमेस्टर वन और पेपर होगा सेमेस्टर टू। तो जैसे ही आपका सेमेस्टर वन और सेमेस्टर टू पेपर कंडक्ट होगा, इसके बाद आपका रिजल्ट आएगा। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि sol का थोड़ा सा रिजल्ट लेट आता है। तो कोई भी कॉलेज है, चाहे आपका ये कॉलेज हो, ये सेमेस्टर थ्री के अंदर वेलकम करते हैं माइग्रेशन बच्चों का, सिर्फ सेमेस्टर थ्री में, यानी सेकेंड ईयर में। कोई बच्चा चाहता है कि सेमेस्टर वन कर लिया टू में और सेम COURSE में, सपोज करो फॉर एग्जांपल मान लेते हैं हिंदू कॉलेज, ये एक regular कॉलेज है। अब मुझे हिंदू कॉलेज में जाना है तो मैं sol का सेमेस्टर वन और सेमेस्टर टू क्लियर करूंगा, सारे पेपर क्लियर होना चाहिए, सारे आपके इंटरनल मार्क्स वगैरह सब कुछ अपडेट होना चाहिए, मतलब पूरा क्लीन चिट मिलना चाहिए। इसके बाद मैं sol के प्रिंसिपल के पास जाऊंगा सबसे पहले और उनसे कहूंगा सर मैं ना अपना माइग्रेशन कराना चाहता हूं, तो मुझे आप प्लीज एक ना एनओसी दे दें, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, यानी एक एप्लीकेशन सिंपल लिखवा लो क्या मैं माइग्रेशन करा सकता हूं, आपको ऑब्जेक्ट तो ऑब्जेक्शन तो नहीं है। तो sol के प्रिंसिपल सारे जगह से जहां से आपने बुक्स ली है या जहां से आपने लाइब्रेरी से कुछ बुक्स इशू कराई है, वो सारी चीजों को बोलेंगे पहले क्लियरेंस लेके आओ, तभी तो मैं नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट दूंगा आपको। फिर वो क्या करेंगे, आपको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट दे देंगे। इसके बाद आप जब regular कॉलेज में जाना चाहते हो तो जिस कॉलेज में जाना है हिंदू, तो मुझे हिंदू कॉलेज के वेबसाइट पे जाना होगा।
और इस कॉलेज के वेबसाइट पे आपका वेकेंट सीट अवेलेबल हुआ, अगर यहाँ पे वेकेंट सीट अवेलेबल हुआ तो यहाँ पे वेकेंट सीट अवेलेबल होगा तो उस सिचुएशन में मुझे उस वेबसाइट पे चेक करना होगा। अगर जिस बच्चे को किसी कॉलेज पे वेकेंट सीट अवेलेबल नहीं है और उसका वो ड्रीम कॉलेज है और वहाँ जाना चाहता है तो आप डायरेक्टली जाके वहाँ भी पूछ सकते हैं और कॉन्टैक्ट नंबर भी इवन गिवन होता है कि सर मुझे माइग्रेशन करवाना है तो मैं क्या सेमेस्टर थ्री में कुछ वेकेंट सीट पड़ी हुई है अभी आपकी। अब मान लेते हैं हिंदू कॉलेज ने बोल दिया जी हाँ वेकेंट सीट अवेलेबल है। अब मैं उनके प्रिंसिपल के पास जाऊँगा और मैं अपनी सारी चीजें दिखाऊँगा, मार्कशीट। यहाँ एक प्रॉब्लम आएगी कि आपको यहाँ का मार्कशीट सेकेंड सेमेस्टर का बहुत लेट मिलता है, जब तक एडमिशन क्लोज हो चुका है। तो आप जाएँगे sol के एग्जामिनेशन सेल में और उनसे आप रिक्वेस्ट करेंगे कि सर मुझे regular कॉलेज में माइग्रेट कराना है, प्लीज मेरा रिजल्ट दे दें, और वो कॉन्फिडेंशियल रिजल्ट आपको प्रोवाइड कर देते हैं। ऐसा पॉसिबल है जिन बच्चे को कहीं इमरजेंसी में एडमिशन लेना है, लेट हो रहे हैं, तो कुछ बच्चे बोलते हैं कि यार रिजल्ट ही नहीं आया, क्या करेंगे क्या करेंगे। ये गलत फहमी, आप sol जाइए और जाने के बाद अपना कॉन्फिडेंशियल रिजल्ट निकलवा लीजिए, वो रिजल्ट निकाल देते हैं और उसके बेसिस पे जा सकते हैं। तो वो रिजल्ट लेके यहाँ के प्रिंसिपल के पास जाएँगे, प्रिंसिपल आपके रिजल्ट को देखेंगे और उसके बाद वो डिसीजन लेंगे कि हाँ यार आपका चलो ठीक है, आपका मैं एडमिशन ले लूँगा, यहाँ पे सीट भी अवेलेबल है, आप आ सकते हैं। ये भी आपको एक एनओसी दे देंगे, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट। यानी ना तो इन्हें दिक्कत है अपने पास एडमिशन लेने में, ना ही sol को दिक्कत है आपको माइग्रेशन करने में। तो आप इजीली सारे डॉक्यूमेंट जो है वो सारे डॉक्यूमेंट जो आपके लगते हैं सेमेस्टर वन और टू, और सेम COURSE में ही माइग्रेशन हो सकता है। ऐसा नहीं यहाँ bcom ऑनर्स था यहाँ bcom प्रोग्राम ले लें, ऐसा पॉसिबल नहीं है। आप वहाँ पे जाएँगे, डॉक्यूमेंट डिपॉजिट करेंगे, जो उनकी फी होती है वो सारी चीजें करेंगे और आपका माइग्रेशन कंप्लीट हो जाएगा और आप regular कॉलेज में जाने लगेंगे। जो बच्चे regular कॉलेज के बेसिस साल ड्रॉप कर देते हैं, ये सिर्फ और सिर्फ कब पॉसिबल है? ये सिर्फ और सिर्फ पॉसिबल है सेमेस्टर थ्री के अंदर। तो ये बड़ा सिंपल सा प्रोसीजर है, काफी बच्चों को नहीं पता था। मैं ऑफिशियली, क्योंकि बच्चे देखो प्रोस्पेक्टस में इतनी सारी चीजें लिखा रहता है, मैं सिंपल सी बात कहूँ कि WhatsApp के टर्म्स एंड कंडीशन कितने बच्चों को पता है? हम जब एक्सेप्ट करते हैं एग्री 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 करते हैं, नहीं पता है। ऐसे प्रोस्पेक्टस में बहुत सारी बातें सारी लिखी होती है, लेकिन बहुत सारी चीजों को हम नहीं पढ़ते। मैं आपको प्रोस्पेक्टस दिखा देता हूँ, जो sol का हो चाहे regular का हो, हर किसी पे लिखा होता है स्पेशली। मैं sol का दिखा देता हूँ आपको, क्योंकि मेनली sol से ही जाना है बच्चों ने। प्रोस्पेक्टस, प्रोस्पेक्टस कहाँ मिलेगा जी? ये रहा ट्वेंटी थ्री का प्रोस्पेक्टस है, देखिए। और यूजी प्रोस्पेक्टस डाउनलोड करते हैं, इस पे है पेज नंबर, आप खुद जा सकते हैं।
73 देखिए आपके सामने लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है सर, आपको विजुलाइज होगा होपफुली। इंटर कॉलेज आपका माइग्रेशन कहता है एज पर अमेंडेड आपका ऑडियंस, मतलब कि अमेंडमेंट इसका जो है अभी Delhi university applicable necessary compliances करना होगा। सबसे पहली बात बोला गया है कि परमिटेड इन सेमेस्टर 3 के अंदर आपको परमिशन दिया जाता है, है ना। इसके बाद कुछ जो डॉक्यूमेंट है वो है। दूसरा, प्रोवाइड सेमेस्टर 1 और 2 का कंप्लीट आपको डॉक्यूमेंट देना होगा। एडमिशन student सेमेस्टर 3 बीए या BCom degree examination only allowed ground of the parents guardian student has a migrate Delhi, मतलब सब एग्री होने चाहिए। इंटर कॉलेज माइग्रेशन आपको उस कॉलेज के अंदर से जाके inter college not allowed post graduate में नहीं है। सिंपल सी चीजें आप इसको पढ़ लीजिएगा, जो चीजें मैंने बताया वो सारी चीजें मैंने पढ़ के ही बताया। और ऐसे ही regular कॉलेज को आना है तो सेम प्रोसीजर है, एनसी वेब को कहीं जाना है तो सेम प्रोसीजर है। तो एक तो मैंने आपको क्लियरिटी करा, आप पेज नंबर 73 पे है, sol की साइट पे चले जाएं, दिल्ली यूनिवर्सिटी के साइट पे भी प्रोस्पेक्टस है कि सर ये पॉसिबल है कि आप जा सकते हो। तो जो बच्चे सेमेस्टर 1 में आए हैं, इनफैक्ट जो बच्चे अभी सेमेस्टर 3 में हैं वो भी ट्राई कर सकते हैं। अगर समझ में नहीं आता किस कॉलेज में जाना है, जैसे मैंने हिंदू कॉलेज लिया, आप एसआरसी ले लो, जीजीएस ले लो, किसी भी कॉलेज में जाइए और वहां पता करना होगा, ठीक है ना। वहां पे कॉन्टैक्ट नंबर है, फोन पे पता कर लीजिए आप। तो पॉसिबल है और आप जा सकते हो, तो अपना साल खराब ना करें और आप sol में एडमिशन ले लें। और लेने के बाद फिर फर्दर आप अच्छे, हाँ मार्क्स भी देखेंगे, क्योंकि एनओसी का मतलब मार्क्स भी होने चाहिए ना, तो अच्छे से तैयारी करिए और तैयारी करने के बाद आपको डेफिनेटली regular कॉलेज में चले जाओगे। या जो बच्चा regular कॉलेज एक साल करके बोला यार बस सुनने में, क्योंकि कहते हैं ना दूर के ढोल सुहाने लगते हैं, जब बहुत दूर में जब ढोल बजता है ना तो अच्छा लगता है, हम नाचने का मन करता है, मतलब हाथ पैर थिरकने लगते हैं। और वही आपके कान के पास बजाएगा ना, पता चलेगा यार ये कितना परेशान कर रहा है मुझे। सेम जिन बच्चे ने regular कॉलेज में ले तो लिया, फिर बाद में रियलाइज होता है यार हमारे लिए नहीं बना regular कॉलेज, वो sol में माइग्रेशन करा ले। और जिन बच्चों ने sol में एडमिशन ले लिया, बोलता है यार regular में मजा आ जाता, वो regular में चला जाए। तो बहुत सिंपल सी, थोड़ी सी वीडियो लंबी हो गई है। इसी तरीके से लास्ट में जाते जाते मैं ये भी कहूँगा, जो बच्चे सेमेस्टर वन के हैं, किसी भी सेमेस्टर के हैं, सेमेस्टर का हमारा जितने भी कोर्सेस हैं, चाहे एफए का कोर्स है, चाहे आपका फाइनेंशियल अकाउंट हो, चाहे आपका फाइनेंशियल मैनेजमेंट हो, चाहे आपका यानी कोई भी कोर्स आपका जो होता है सिलेबस है, वो हम पूरा कंप्लीट कराने जा रहे हैं। और लाइव क्लास होगी सभी की, प्लस रिकॉर्डेड क्लास आपको बैकअप मिलेगा और बिल्कुल हाई डेफिनेशन वीडियोस होंगे, बिल्कुल सब चीज क्लियरिटी होंगे, नोट्स क्लास नोट्स मिलेगा आपको, कैसे पढ़ना है सारी चीजें हैं। और फीस बहुत नॉमिनल है, अभी गणेश चतुर्थी के मौके पे सिर्फ पाँच सौ रुपये में बच्चा एनरोल कर सकता है और ये वन टाइम फीस है, कोई भी एनरोल कर सकता है। और वैसे भी मैं कहता हूँ भाई एनरोल कहाँ करना है इट्स योर डिसीजन, आप लेकिन पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है ना। तो होपफुली आपको सारी बातें समझ में आई होगी। तो अच्छा लगे वीडियो तो वैसे लाइक और सब्सक्राइब तो कर ही रखा है। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.